पर यह प्रवरे में जादा होता है अभी बहुत कम होता है जैसे यह पूरा 5 किलो मेट्री के बम चेया पिवार बनाते मिजल आपको मैं में और बनाता है। अब क्या स्ट प्रोसेस क्या सप्सक्राइब इस संड़ बेस्ट का इसवे हमारे इतर को ऐसे हैं अलग से खरीदना पड़ता है फिर उइल जो रहता है उसमें लिया जाता है फिर इसमें फूल और पानी रहता है फिर उसको हम गरम करते हैं जो उसकी भाप उड़ती वो ओईल के अंदर बैठाई जाती है यानि रेगुलर करते हैं पूरा एक महीना लगता है एक महीना का प्रोसस है इत्र का प्रोसस है यह हो गया इत्र का इसके अलावा देको और भी ज रिख की आए जैसे देखो गुलाव जल का प्रोसस रहता है कि इसमें हम ताजया फूल डालते हैं उससे चार गुना पानी रहता है बाद में देखो एसको चिकनी मिटी से पूरा मिटी से पेक क्या हुआ है शुआ से गरम करते हैं ऑन olarak के बाद जो इसकी भापूर्ती वो इसमें थंडा पानी बढ़ा हुआ है इस टिम थंडी होने के बाद फिट ड्रॉप ड्रॉप इस नली से कलेक्ट हो जाता है जो बनता ओर इंजल गुलाब जल जो आप में डालो आई क्लीनर में यूज होता है इसके लाज जैसे हम और भी चुप बनाते हैं जैसे जामुन का बनता है तुलसी का बनाते ब्रहमी का जीरे का अजवाहिन का यानि अर्क का प्रोसेस से हम होता है जो गुलाब जल की विदी होती है से हम प्रोसेस रहता है और किसी का भी बनाओ और यहां जो गुलकन का जो प्रोडक्ट वो अलग से बनाते हैं गुलकन के लिए क्या होता है कि ताजा फुल को हम डंडल से अलग कर लेते हैं फिर उसको मिस्री और पंखुरी दोनों को कूटने के बाद पूरा एक महीना तक दूप में पड़ा रहता ह वो त्यार होता है गुलकन और गुलकन डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है जैसे गया से यूज होता है इसके लावा जैसे और भी जो प्रोड़क्ट हमारा कैसे क्या यूज होता है वो भी आपको मैं बता हूंगा कैसे क्या लिया जाता है क्या क्या चीज किसमें तर आखो के लिए जोडों में दर्द में यूद होता है आवला और एलो वीरा दोनों मिक्स करके पिया जाता है सुबह में लिया जाता है एक आता है अजवाइन आर्ग जो किसी को खाना खाने के बाद गेस का प्रोब्लम होता है खाना अजमनी होता है वात होता है पीत होता है जो करने में थाइरड प्रोब्लम पाचन तंतर को मजबूत करता है पेट की चर्बी कम करता है और वेट लॉस करने में यूज़ होता है इसको पीने का तरीका है सुबह आदा गिलास पानी गरम पानी करना है उसमें 20 ml डालना है और एक नीमू में चोड़ के पीना है सुबह सुब आदा कप इसी को गुनगुना करके फिर अलकासा नमक डालके और पी के सो जाने का है और एक गंटे दो गंटे तक उपर से कुछ पानी वगरा नहीं पीना है कुछ भी खाना भी नहीं है और यह हमारा जामून का चुरण और जामून का अर्ग दोनों आता है यह डाइबिट इस वालों के लिए बहुत इफेक्टि होता है यानि हफते पर में कंट्रोल हो जाती है डाइबिटेस इसके लावा यह तुलसी आर्गी जो पांच मून डेली पीते तक यूमीनेटी पावर बढ़ाता है इसको पीना है उनली सुबह आदा गिलास घरम पानी में पांच मून पांच मून डेली पीना है यह तुलसी वाला हो गया और ब्रहमी का आर्गी जो यादास्त और यूमीनेटी पावर बढ़ाता है यादास्त के लिए दूद याशेद में डालके पीना है दो दो चमाच तो यादास्त बढ़ाता है कोई साइड इफेक्ट नहीं है नो साइड गुलकन यूज़ होता है फो डाइजसट जैसे कपस एस इस होता है फाइल सोता है नक्सी रसर लेए उगते हुए उनके लिए जोता है जैसे इसको गुलकन को खौऊ एक चमद राद को दूद में घुलके तक यह उसे पेट साप रहता है लीवर साप रहता है कभी बूकय शर्वत जो डाईजेस्टन के लिए अच्छ होता है शर्वत यानि ठंड़ को तागी परदाम करता है और यह गुलाब का शर्वत यह हमारे यहां का इत्र है कैसर चंदन का भी है गुलाब का इतर भी है और यह रोजवाटर जो आख वगिर में डालते है जो आई क्लीनर फैस् एकदम रियल नेच्रल और्गेनिक रोजवाटर है इसके अलावा जैसे यह हमारा पूरा प्रोडक्त यह पूरा हो गया जैसे गुलाब जल गुलकान चलो ठीक है जैसे देखो जबी भी आप अल्दीगाटी आओ तो यह अल्दीगाटी में हमारी शोप है जैसे हम और्गेनिक बनाते हैं गुलाब जल गुलकान शर्बत होगे रहा जबी भी आये तो लेके जाए और्गेनिक शर्बत है नैच्रल खुद का प्लाइंट है खुद बनाते हैं जैसे अल्दीगाटी के उतर दी तीसरा नंबर चौता नंबर फे शोप है हमारी जी देखो यह हमारा अल्दी अब बेटे कुरियर करवा सकते हो एवरी प्रोडक्त गरवेटे ओंडेलियर हो जाती है जी बीजा दको वह मेरा शोप का नाम है अल्दी गाटी परफ्यूम रोज प्रड़क्शन करके और यह पूरा हमारा शोप है और मेरा नाम है राजू और यहां पी शोप है पूरा पि झाल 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 झाल झाल